Hello friends, Diwakar academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग अपने wordpress के लिंक स्ट्रक्चर को चेंज करेंगे। जैसे आप देख सकते हो कि अभी लिंक जो बाय डिफ़ॉल्ट है, यहाँ पे डेट डेट के साथ आ रहा है, तो इसे हमें चेंज करना है। तो हम पहले wordpress डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देखोगे सेटिंग से, यहाँ पे आप देखोगे तो permalink का ऑप्शन होता है। ये टेक्निकली इसको हम लोग permalink बोलते हैं wordpress में। इसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, बाय डिफ़ॉल्ट ये सिलेक्टेड है। तो आप अगर आप में अगर ये सिलेक्टेड हो प्लेन, अगर प्लेन कर देंगे तो ये इसका स्ट्रक्चर क्या होगा कि ये साइट के साथ ये पेज आईडी आता है, जो कि ये और भी एसईओ पॉइंट भी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है। और आप यहाँ पे भी देख सकते हो, जैसे मैं इसे सेव चेंजेस पे क्लिक करता हूँ और इस पोस्ट को एक बार हम इस पोस्ट को हम लोग ऐसे व्यू कर लेंगे तो आप देखोगे कि P1 लिखा हुआ है, इस पेज का आईडी है। जैसे एडिट मैं करूँगा तो नीचे भी आप देख सकते हो पोस्ट इक्वल टू वन लिखा हुआ आ रहा है। इसे एडिट करते हैं तभी भी आप देखोगे कि यहाँ पे पोस्ट आईडी यहाँ पे वन लिखा हुआ आ रहा है। तो ये इसका लिंक अच्छा नहीं है। और दूसरा होता है कि आप अपने पोस्ट में यहाँ पे डेट, ईयर, मंथ और डेट के साथ भी आप पोस्ट लिख सकते हो। पोस्ट का जो लिंक है वो डिस्प्ले करा सकते हो, लेकिन इससे पता लगता है कि कब पोस्ट लिखा हुआ है। तीसरा होता है मंथ नेम, और यहाँ पे लिखा हुआ है पोस्ट का जो यूआरएल है वो है। आप इस तरह से भी सेव करके चेंजेस करके आप देख सकते हो। मैं इसे सेव चेंजेस कर लेता हूँ और मैं इसे रिफ्रेश करूँगा एक बार किसी एक पोस्ट को, तो आप देखोगे इसमें मंथ के साथ अब यहाँ पे ईयर और मंथ आएगा, डेट नहीं आएगा। आप देख सकते हो। इस तरह से आप permalink रीसेट कर सकते हो। अगर कोई न्यूमेरिक वैल्यू चाहिए तो भी आप इस तरह से चेंजेस करोगे तो ये पोस्ट आईडी के साथ आएगा। और इसे मैं अब रिफ्रेश करता हूँ। इसे एक बार रिफ्रेश करके फिर से इसे व्यू करते हैं तो इसका पोस्ट अब जो है आईडी के साथ आएगा। एक मिनट, यहाँ पे कुछ permalink हमने रीसेट कर लिया है, लेकिन ये आर्काइव पेज अब इसे हम व्यू करेंगे तो आप देख सकते हैं ये आर्काइव वन के साथ आ रहा है। आप देख सकते हैं इस तरह से आप चेंज कर ले, अगर एक बार में वर्क ना करे तो इसे दो तीन बार आप सेव करेंगे तो ये वर्क करना चालू हो जाए। इस तरह से आप पोस्ट नेम के साथ ये सबसे अच्छा माना जाता है, आप इसका यूज करें क्योंकि इसमें कोई लिंक में न्यूमेरिक वैल्यू नहीं है और उसके साथ डेट भी नहीं आ रहा है, तो ये आप यूज कर सकते हो। सेव चेंजेस पे मैं जैसे क्लिक करूँगा तो इस तरह से आप इस पोस्ट को आप देख सकते हैं। इसमें पोस्ट का ऐसे हो जैसे पुराने जैसा है, पुराने आया यूआरएल, तो आप क्या करेंगे इसके permalink को दो तीन बार आप सेव कर लेंगे, इस पूरी तरीके से रीसेट हो जाएगा आपका लिंक। तो आप आसानी से उसे रिफ्रेश करके आप देखेंगे तो ये अब यहाँ से आर्काइव के साथ वन टू जो लिखा हुआ आ रहा था वो रिमूव हो चुका है। इस तरह से आप इसका यूआरएल चेंज कर सकते हो, permalink रीसेट कर सकते हो। अगर कोई कस्टम स्ट्रक्चर चाहिए तो आप तो वो भी कर सकते हो। अगर आपको कैटेगरी के साथ जैसे पोस्ट नेम और कैटेगरी नेम भी चाहिए तो आप यहाँ से ये लगा सकते हो और इससे साथ में आप कैटेगरी भी आएंगी। आप यहाँ से देख सकते हो कि जो चीज़ें आपको चाहिए उस पर आपको क्लिक करना है और कस्टम आप क्रिएट कर सकते हो। एक बार मैं इसे रिफ्रेश करके दिखा ले दिखा देता हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये हेलो वर्ल्ड, ये अनकैटेगराइज कैटेगरी है, तो आप इसे भी यहाँ से भी देख सकते हैं। मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ, ये अनकैटेगराइज सेलेक्ट है, तो ये देख सकते हैं यहाँ से कैटेगरी में अनकैटेगराइज्ड ये चेक्ड है। अब आप चाहते हो पोस्ट का यूआरएल चेंज करना, किसी स्पेसिफिक पोस्ट का आप यूआरएल चेंज करना चाहते हो और बहुत लंबा पोस्ट का स्लग है तो यहाँ पे आप देखो कि बहुत बड़ा आएगा। जैसे हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ भी छोटा ही है, लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ हेलो लिखा है, तो आप यहाँ से भी इसका चेंज कर सकते हो। स्लग को चेंज कर देना है। स्लग आपको जैसे आप पोस्ट को ओपन करोगे, मान लो मैं एक बार पोस्ट पे बैक चला जाता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ आपको। इसको हम लोग एडिट करेंगे और इस पोस्ट का सिर्फ यूआरएल चेंज करना है, तो इस पे एडिट पे क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे जैसे अगर ब्लॉग ही सिलेक्टेड हो तो आप यहाँ पोस्ट पे क्लिक कर लेंगे और इसमें अगर ये हाइड हो, इस तरह से छुपे हों, तो आप permalinks पे क्लिक करेंगे और वो हेलो वर्ल्ड आप जो यहाँ पे स्लग डाल दोगे वो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ अपडेट कर दूंगा।
अब इसे अपडेट कर इस पर क्लिक करूँगा इस यूआरएल पे तो आप देखोगे कि यहाँ पे हेलो लिखा हुआ यूआरएल में आ गया। ये अनकैटेगराइज इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने कस्टम कस्टम permalinks चूज कर रखा है। हमें इसे इस तरह से कस्टम को नहीं रखना है, मुझे पोस्ट नेम के साथ रखना है। ये सबसे अच्छा माना जाता है एसईओ के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसे मैंने हमने सेव कर दिया और इसे एक बार अब रिफ्रेश कर लेते हैं तो अब ये हेलो लिखा हुआ आएगा यूआरएल में इसके। तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हो अपने परमालिंक को और इस तरह से आप सिंगल पोस्ट के भी यूआरएल को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन दबा देना ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।